Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे nifty एंड banknifty कल के सेशन में क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। सो, ये nifty का डेली चार्ट है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा क्लियरली जो ट्रेंड है वो अप ट्रेंड है। nifty लगातार हायर हाइज और हायर लोज बनाते जा रहा है। यहाँ पर इसने ब्रेकआउट दिया था और काफी अच्छा अपमूव हमें देखने मिला यहाँ से, बट ये लेवल को एक बार भी इसने रीटेस्ट नहीं किया है। ये जो प्रीवियस रेजिस्टेंस है ये यहाँ पर सपोर्ट का काम कर सकता है और nifty यहाँ तक आ सकता है पंद्रह हज़ार चार सौ तक, बट यहाँ पर ये हायर लो बना के वापस ऊपर भी जा सकता है क्योंकि ट्रेंड जो है वो क्लियरली अप ट्रेंड ही है। सो पंद्रह हज़ार चार सौ, पंद्रह हज़ार चार सौ पचास तक nifty आ सकता है अगर फॉल कंटिन्यू होता है। अगर आप nifty शॉर्ट भी कर रहे हो तो स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली रखना क्योंकि ट्रेंड जो है वो अप ट्रेंड है, कभी भी हमें एक सरप्राइज अपमूव देखने मिल सकता है। फ्राइडे के सेशन में काफ़ी प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने मिला था और इसलिए मुझे लग रहा है कि फ्राइडे का जो लो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पंद्रह हज़ार छह सौ पचास, पंद्रह हज़ार छह सौ पचास के नीचे जाता है तो पंद्रह हज़ार पाँच सौ, पंद्रह हज़ार चार सौ पचास तक भी nifty आ सकता है। बट ये लेवल जो है यहाँ पर सपोर्ट का काम करेगा और पॉसिबल है यहाँ पर ये हायर लो बना के वापस ऊपर चला जाए क्योंकि ट्रेंड जो है वो क्लियरली आप देख सकते हो अप ट्रेंड है। ये nifty का पंद्रह मिनट का चार्ट है और यहाँ पर आप देख सकते हो ये लेवल के आसपास एग्जैक्टली इसने सपोर्ट लिया था फ्राइडे के सेशन में पंद्रह हज़ार छह सौ पचास। ये जो लेवल है यहाँ पर एग्जैक्टली इसने सपोर्ट लिया फिर ऊपर गया। अगर ये लेवल टूटता है पंद्रह हज़ार छह सौ पचास का लेवल तो एक शार्प फॉल हमें देखने मिल सकता है पंद्रह हज़ार पाँच सौ तक, पंद्रह हज़ार चार सौ तक nifty आ सकता है। पंद्रह हज़ार पाँच सौ, पंद्रह हज़ार चार सौ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर सकता है और वहां से हमें एक स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक भी देखने मिल सकता है। तो अभी फिलहाल शॉर्ट टर्म के लिए आप व्यू बोल सकते हो थोड़ा सा बेरिश है, थोड़ा बहुत फॉल हमें देखने मिल सकता है पंद्रह हज़ार छह सौ पचास के नीचे। ब्रॉडर व्यू अगर बात करें तो ब्रॉडर व्यू बुलिश है। पंद्रह हज़ार चार सौ, पंद्रह हज़ार पाँच सौ काफी अच्छा एरिया होगा बाइंग पोजीशन क्रिएट करने के लिए। जो भी आप ट्रेड लोगे प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ लेना है आपको, फिफ्टी सिक्सटी पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना, उससे ज्यादा बड़ा स्टॉप लॉस मत रखना। और अगर आपको ऑप्शन Strategies का नॉलेज है तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि ऑप्शन स्ट्रैटेजी प्लान करो, that will be a better trade. ये banknifty का डेली चार्ट है, यहाँ पर आपको ये क्लियरली ट्रेंड लाइन दिख रहा होगा। ये रेजिस्टेंस जो है पिछला रेजिस्टेंस ये एक बार भी टेस्ट नहीं हुआ है, तो यहाँ तक banknifty आ सकता है thirty four thousand six hundred, thirty four thousand seven hundred. अब ध्यान से देखना वीडियो, यहाँ पर मैं आपको एक लर्निंग पॉइंट समझा रहा हूँ। banknifty ने यहाँ पर हायर लो बनाया, यहाँ पर ये हायर लो बना सकता है और वापस अप ट्रेंड कंटिन्यू हो सकता है। इस तरीके का पैटर्न फॉर्मेशन हो सकता है डेली चार्ट पे banknifty, हायर चांसेस लग रहे हैं। तो thirty four thousand six hundred seven hundred के आसपास आपको बाइंग की तरफ ज्यादा ध्यान देना चाहिए। करंट लेवल के आसपास आपको शॉर्ट की तरफ ज्यादा ध्यान देना चाहिए। लेकिन अगर आप सेलिंग पोजीशंस बना रहे हो तो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस मेंटेन रखना क्योंकि डेली चार्ट पे जो ट्रेंड है वो क्लियरली अप ट्रेंड है। और ट्राई करो ऑप्शन Strategies प्लान करने का क्योंकि ऑप्शन Strategies में आपका प्रॉपर RiskManagement डिफाइन होता है। ये banknifty का पंद्रह मिनट का चार्ट है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये लेवल कितने बार टेस्ट हुआ है।
Thirty five thousand two hundred three hundred के आसपास लो बनाया, यहाँ पर भी thirty five thousand two hundred three hundred के आसपास लो बनाया और यहाँ पर भी thirty five thousand three fifty का लो बनाया। ये लेवल ऑलरेडी तीन बार टेस्ट हो चुका है। अगर कल के सेशन में यहाँ से फॉल देखने मिलता है, अगर कल के सेशन में ये लेवल ब्रेक करता है तो एक शार्प फॉल हमें देखने मिल सकता है और thirty four thousand six hundred seven hundred तक भी banknifty आ सकता है। शॉर्ट टर्म के लिए व्यू जो है वो बेरिश है, बट ब्रॉडर व्यू जो है वो बुलिश है। करंट लेवल के आसपास आप शॉर्ट पोजीशंस बना सकते हो। फ्राइडे के लो के नीचे, फ्राइडे का लो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। फ्राइडे का लो अगर ब्रेक करता है तो आपको शॉर्ट पोजीशंस बनाना चाहिए स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ में, और thirty four thousand six hundred thirty four thousand seven hundred के आसपास आपको बाइंग पोजीशन बनाना चाहिए स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ में, क्योंकि ट्रेंड जो है वो क्लियरली अप ट्रेंड है। कुछ भी लाइव Market में लेवल्स में चेंजेस हुआ तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल में अपडेट कर दूंगा। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल में आपको ऑप्शंस बाइंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं, ऑप्शन सेलिंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं और इंट्राडे कैश लेवल ट्रेड्स भी मिलते हैं, जिसमें आप इंट्राडे में दो से तीन हज़ार रुपया कमा सकते हो। और ये हमारे वेरियस कोर्सेज है, इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। मोबाइल ऐप का भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.